नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Harsh technical classes में। आज आप लोगों को एक नए टूल्स के बारे में बताएंगे जिसका नाम है hammer. आप सभी को आज हम लोग hammer के बारे में जानकारी देंगे कि hammer क्या है और यह किस मटेरियल का बना होता है और ये कितने प्रकार के पाए जाते हैं। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले hammer के बारे में जानते हैं कि hammer क्या है। तो जैसा कि आप एक देख रहे हैं कि फिगर बनाए हुए hammer का, तो पहले ये जानते हैं कि hammer क्या होता है, इसका क्या काम होता है। तो वर्कशॉप में हम लोगों को बहुत सारे कार्य ऐसे करने पड़ते हैं जिसमें ठोकने या पीटने की आवश्यकता होती है या किसी जॉब के ऊपर चोट मारने की आवश्यकता होती है। तो उस आवश्यकता को पूर्ति करने के लिए एक हैंड टूल्स यूज में लाया जाता है जिसे हम लोग hammer के नाम से जानते हैं। Hammer जो होता है वह कास्ट स्टील या कार्बन स्टील का बनाया जाता है और उसे हार्ड एवं टेम्पर्ड करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये एक hammer है। तो ये जो होता है हमारा कास्ट स्टील या कार्बन स्टील का बना होता है। तो अब हम लोग जानते हैं कि hammer कितने प्रकार के पाए जाते हैं, टाइप्स Of hammer के बारे में। तो हम hammer अनेक प्रकार के पाए जाते हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। पहला हमारा Ball peen hammer हो गया, दूसरा क्रॉस पेन hammer, तीसरा Straight peen hammer, चौथा Sledge hammer, पांचवा Soft hammer, इसी तरह से प्लास्टिक hammer और Claw hammer पाए जाते हैं। तो अब आइए हम लोग बारी बारी से hammer के बारे में जानते हैं। तो पहला हमारा था Ball peen hammer। तो Ball peen hammer के बारे में जानेंगे। तो देखिए हमारे पास ये एक फिगर जो बना हुआ है, यह एक Ball peen hammer का फिगर बना हुआ है। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि इसके कौन-कौन से भाग होते हैं।
हैमर में अनेक भाग को मिला करके एक हैमर का निर्माण किया जाता है, जिसके कई भाग होते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि हैमर में कौन-कौन से भाग पाए जाते हैं। तो जैसा कि ये आप देख रहे हैं, ये भाग लकड़ी का बना होता है, इसको हम लोग हैंडल कहते हैं। ये भाग को हम लोग हैंडल कहते हैं और ये लकड़ी का बना हुआ होता है। अब ये हैमर की आकृति देखिए, इसमें हम लोग देखते हैं कि किस किस भाग को क्या नाम से जानते हैं। तो ये जो हमारा गोल वाला भाग है, इसको हम लोग पिन कहते हैं, इसको हम लोग पिन के नाम से जानते हैं। ये राउंड शेप में है, इसलिए इसे हम लोग बॉल पिन हैमर के नाम से जानते हैं। जो हैमर का जो नामकरण किया जाता है वह उसके पिन के आधार पर ही किया जाता है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, ये बॉल की आकृति का बना हुआ है, इसलिए इसे हम लोग बॉल पिन हैमर के नाम से जानते हैं। तो ये हमारा पिन कहलाता है। ठीक उसके जस्ट नीचे ये वाला भाग हमारा नेक कहलाता है, गर्दन कहलाता है। ये भाग जो होता है वह नेक कहलाता है। और उसके बाद ये भाग, ये भाग जो हमारा है, ये भाग चिक कहते हैं। इस भाग को, इस भाग को चिक हम लोग कहते हैं, जो कि हैंडल के साइड में होता है। ये साइड और इसके विपरीत साइड, दोनों साइड को हम लोग चिक के नाम से जानते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं, ये वाला जो भाग हमारा है गोल आकार का, इसे हम लोग आई होल कहते हैं। ये गोल वाला भाग को हम लोग आई होल कहते हैं। इसमें जो है हैंडल को फिट किया जाता है और इसमें एक बेड्ज लगा हुआ रहता है, जिससे कि हैमर का हैंडल जो होता है वह हैमरिंग करते समय बाहर नहीं निकले। और एक बात जान लीजिए कि हैमर का ये जो आपका आई होल होता है वह राउंड पूरा नहीं रहता है, वह अंडाकार आकार का रहता है, एलिप्स पर का, एलिप्स टाइप का रहता है। ठीक है, इसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट में। ये भाग जो है ये हमारा फेस कहलाता है। इस भाग को हम लोग फेस कहते हैं। इसके द्वारा ही हम लोग जॉब के ऊपर स्ट्राइक करते हैं। कहीं पर भी चोट मारना हो तो फेस की सहायता से ही हम लोग स्ट्राइक करते हैं, चोट मारते हैं। और उसके बाद देखिए, ये जो हमारा फेस हुआ, फेस से यहाँ तक की दूरी को हम लोग हम लोग पोल कहते हैं। ये भाग जो हमारा है देखिए पोल कहलाता है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी को हम लोग पोल के नाम से जानते हैं। तो जैसा कि आप लोग अभी देखें कि बॉल पेन हैमर में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं।
और इसे हम लोग बॉल पेन हैमर क्यों कहते हैं, इसके बारे में हम लोग जान लिए। अब हमारा नेक्स्ट आता है क्रॉस पिन हैमर। तो क्रॉस पिन जैसा कि नाम से ही आप लोग देख रहे हैं, देखिए एक हम ये फिगर बनाए हैं, इसके माध्यम से आप लोगों को क्रॉस पिन हैमर के बारे में दर्शाए हैं कि cross pin hammer, cross pin hammer जो है वह कैसा होता है। तो देखिए आप देख रहे हैं कि क्रॉस पेन हैमर जो होता है उसकी जो पेन होती है वह हैंडल को क्रॉस करती हुई होती है, वह हैंडल को क्रॉस करती हुई रहती है इस टाइप से। तो वह हमारा क्रॉस पेन हैमर कहलाता है। इसमें भी वही सारा क्लासिफिकेशन रहता है, जैसा कि ये पेन हो गया और ये फेस हो गया, हैंडल हो गया, इसी तरह नेक हो गया, इसी तरह सारा इसमें भी भाग बने होते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट चलते हैं और एक बात जान लीजिए, ये जो क्रॉस पेन हैमर होता है इससे हम लोग भी आकार के ग्रुप बनाने के लिए करते हैं। भी आकार का ग्रुप बनाना हो सीट में तो हम लोग इसका यूज करेंगे, और बॉल पेन हैमर का यूज हम लोग रिबीडिंग के हेड को फैलाने के लिए करते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं स्ट्रेट पेन हैमर। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, इसका पेन क्या था, क्रॉस था, हैंडल के विपरीत दिशा में थी, इसलिए इसे हम लोग क्रॉस पेन कहते थे। और स्ट्रेट पेन में क्या होता है कि इसका पेन जो होता है वह हैंडल की सीधी दिशा होगी, इस तरह से, इस दिशा में रहेगी, इस तरह से। तो ये हमारा हो जाएगा स्ट्रेट पेन हैमर। इसमें आई होल के सीध में रहती है, लेकिन क्रॉस पेन हैमर में क्या होता है कि आई होल को क्रॉस करती हुई बनी, बनाई जाती है, इसलिए उसे क्रॉस पेन कहते हैं। और स्ट्रेट पेन में क्या होता है कि आई होल के समानांतर रहती है, इसलिए यह हमारा स्ट्रेट पेन हैमर कहलाता है। उसी प्रकार नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं स्लेज हैमर। स्लेज हैमर जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, स्लेज हैमर का यूज हम लोग स्लेज हैमर का यूज हम लोग फोर्जिंग शॉप में करते हैं। बड़े बड़े, जैसे कि यहाँ देखिए एक फिगर के माध्यम से आप लोगों को दर्शाया गया है स्लेज हैमर। देखिए इस आकृति का होता है स्लेज हैमर। इसके दो फेस होते हैं, दोनों तरफ फेस होता है, इसमें पेन नहीं पाया जाता है, इसमें दोनों तरफ फेस ही होता है। लेकिन इसका वजन जो होता है वह दो के जी से दो के जी से दस के जी तक पाए जाते हैं। इसका प्रयोग हम लोग बहुत बड़े-बड़े जॉब की जब फोर्जिंग करनी होती है, या एंगल हो या, या कोई रॉड हो उसको मोड़ना हो या फिर उसको अन्य आकृति में बनाना हो, तो हम लोग स्लेज हैमर का यूज करेंगे। स्लेज हैमर जो होता है वह भी कास्ट स्टील और कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं और उसे हार्ड एवं टेम्पर्ड किए जाते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं Soft hammer के बारे में। तो Soft hammer के बारे में जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है आप लोगों को कि सॉफ्ट मतलब मुलायम होता है, तो यह जो हैमर होता है वह मुलायम मटेरियल का बनाया जाता है। तो इसका यूज हम लोग करते हैं वर्कशॉप में, जब किसी ऐसे पार्ट्स को पार्ट्स के ऊपर चोट लगानी हो जो कि फिनिश किया हुआ पार्ट्स हो, और उस पर अगर दूसरे हैमर से हम लोग अगर चोट मारेंगे तो वो हमारा फिनिश किया हुआ भाग ख़राब हो जाएगा, इसलिए हम लोग Soft hammer का यूज करते हैं। तो Soft hammer में हमारा प्लास्टिक का भी हैमर आते हैं और एल्युमिनियम के भी होते हैं बने हुए हैमर। इस तरह <clears throat> इस तरह अनेक हैमर पाए जाते हैं Soft hammer में। <clears throat> अब हमारा नेक्स्ट आता है प्लास्टिक हैमर। प्लास्टिक हैमर भी जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यह भी हैमर प्लास्टिक के ही बने होते हैं। इसके द्वारा भी हम लोग फिनिश किए हुए जॉब के ऊपर हल्के हल्के जो जहाँ कार्य लेना हो, हल्का कार्य लेना हो, वहाँ पे हम लोग यूज करते हैं। अब एक आता है Mallet hammer. Mallet hammer के बारे में आप लोगों को बता देते हैं। Mallet hammer जो बना होता है वह लकड़ी का बना होता है और उसका यूज हम लोग, उसका यूज हम लोग करते हैं सीट मेटल कार्य में। सीट मेटल सीट जो होता है वह एक लोहे की पतली सीट होती है, उसी के ऊपर Mallet hammer का यूज करते हैं, उसको फोल्ड करना हो। ये आप लोग देखे होंगे कि बक्सा वगैरह जहाँ बनता है, खास करके सीट का कार्य जहाँ ज़्यादा होता है, वहाँ पे हम लोग Mallet hammer का यूज करते हैं। अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग Claw hammer के बारे में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, Claw hammer का यहाँ पे एक फिगर बना हुआ है, आप लोगों को देख रहे होंगे अच्छी तरह से। इसमें जो ये भाग होता है, पेन की तरफ का भाग जो होता है, वह एक भी आकार की नाली के रूप में बनी होती है और इस तरह से हल्का झुका हुआ रहता है हैंडल की ओर। इसका प्रयोग हम लोग कील वगैरह निकालने के लिए करते हैं। कंस्ट्रक्शन का कार्य जो करते हैं वो लोग इसका, या कारपेंटर का जो कार्य करते हैं वो सभी इसका यूज करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे एक Claw hammer का फिगर बना हुआ है, इसके द्वारा हम लोग काटी को निकालते हैं।
और जहाँ तक आप लोगों को मालूम होगा कि आज हमने हैमर के बारे में आप लोगों को सभी तरह की जानकारी दिए हैं। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया कर हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।